हेलो guys, I hope you doing well. Natural ayurveda में आपका स्वागत है। आज मैं आपको coconut oil के बारे में बताऊंगी, कोकोनट के बारे में बताऊंगी, सारी जानकारी आज हम आपको देने वाले हैं कि coconut oil हमारी ब्यूटी के लिए, हमारे हेयर ऑयल के लिए किस तरह से उपयोग किया जाता है एंड अगर आपको पिंपल्स हो रहे हैं तो उसे भी किस तरह से कम किया जाता है। आज मैं आपको सभी चीज़ें इस वीडियो में बताने वाली हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए। एंड अगर आप मेरे चैनल पर न्यू व्यूअर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। एंड गाइस, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक छोटा सा कर दीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद मेरी वीडियोस को शेयर करना ना भूलें ताकि आपके फ्रेंड्स को भी पता चले कि coconut oil के कितने सारे फ़ायदे होते हैं। तो आइए अब हम चलते हैं वीडियो की तरफ एंड जानते हैं coconut oil के बारे में। एंड अगर गाइस आप मेरे चैनल पर न्यू व्यूअर हैं तो मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि मेरा एक और Youtube चैनल है चेतना क्रिएशन के नाम से, जहाँ पर मैं आर्ट एंड क्राफ्ट वर्क सिखाती हूँ। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप उस चैनल को भी विजिट की विजिट कीजिए। उस चैनल की लिंक मैंने अपने होम पेज पर अपलोड की हुई है, आप वहाँ से जा कर के विज़िट कर सकते हैं। एंड अगर आपको मेरा आर्ट एंड क्राफ्ट वर्क भी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए एंड मेरी वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। आइए अब हम आपको coconut oil के बारे में जानकारियाँ देते हैं। तो गाइस let's start. आज हम आपको बताने जा रहे हैं सबसे पहले नारियल के तेल के फ़ायदे और कुछ नुस्खे जो कि आपकी ब्यूटी स्किन टोन को की सारी परेशानी, अगर आपको कोई भी परेशानी हो अपनी स्किन टोन से तो वह दूर हो जाएंगी। तो गाइस यहाँ पे हम सबसे पहले जान लेते हैं coconut oil के बारे में। दक्षिणी भारत में नारियल का तेल भोजन बनाने में प्रयोग आता है। अगर आप साउथ के रहने वाले हैं तो आपको पता होगा नारियल के तेल का प्रयोग हम खाने के लिए भी करते हैं। देश में कई अलग अलग इलाकों में नारियल का तेल coconut oil लोग अलग अलग तरह से इस्तेमाल करते हैं। जहाँ तक सौंदर्य संबंधी प्रयोग की बात है, होठ आपके लिप्स रूखे हों, सूखे हों, बेजान हों, हाथ पैर फटे हों, ड्राई हों, हेयर स्पा करना हो या फिर आपको पेडिक्योर मैनीक्योर करना हो, तब भी हम नारियल का प्रयोग करते हैं। नारियल के तेल से इन सारी परेशानियों से छुटकारा मिलता है। होठों से लेकर पैरों तक, मतलब अपने लिप्स लिप्स से लेकर लेग तक की प्राकृतिक सुंदरता को पाने के लिए coconut oil का इस्तेमाल करना बहुत ही अच्छा माना जाता है। आप इसे खुद इस्तेमाल करके देख सकते हैं, आपको बहुत फ़र्क महसूस होगा।
अक्सर विंटर विंटर सीज़न में coconut oil के जम जाने की वजह से इसका इस्तेमाल करने से काफ़ी लोग बचते हैं, लेकिन थोड़ी सी मेहनत से आपको कई सारे फ़ायदे मिल सकते हैं। coconut oil अगर सर्दियों में जम जाता है, सूखा पड़ जाता है, तब भी इसके जो फ़ायदे हैं वो नष्ट नहीं होते हैं। आप उसे थोड़ा सा गर्म कर सकते हैं, इसके बाद उसे अप्लाई कर सकते हैं। आपको उतनी ही उतने ही फ़ायदे होंगे जितने कि गर्म तेल में होते हैं। अगर गाइस हम ब्यूटी से रिलेटेड बात करें तो अपनी स्किन को कोमल बनाने के लिए coconut oil काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। कई कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट्स में भी इस तेल का इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए आप भी नारियल का इस्तेमाल खुद को सुंदर बनाने के लिए कर सकते हैं। हाथ पैर अगर आपके बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है तो आप बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते होंगे, आपकी ड्राई स्किन बेजान स्किन लगती होगी। आप बहुत सारे प्रोडक्ट्स मार्केट के यूज़ करते हैं, लेकिन अगर आप एक बार नारियल का तेल भी इस्तेमाल करके देखेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। coconut oil की जो फ्रेगरेंस होती है, जो खुशबू होती है, वो काफ़ी अच्छी होती है, इसलिए आप इसे एक बार यूज़ करके देखिए, आपको बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। गाइस अब हम आगे बात करते हैं विंटर सीज़न में हमारे लिप्स बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं। हम बार बार उन पर लिप बाम का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर आप लिप बाम की जगह coconut oil का इस्तेमाल करेंगे तो आपके लिप्स ज़्यादा अच्छे रहेंगे, उनमें मॉइस्चराइज बना रहेगा, आपके लिप्स ड्राई नहीं होंगे। आप अपने होठों पर नारियल को थोड़ी देर तक आ, मतलब अप्लाई करते रहें। आप थोड़ी देर तक अपने होठों पर coconut oil को मलते रहें, उसके बाद आप पानी से धो लें। इसकी जो मॉइस्चर मॉइस्चर है वो आपके लिप्स के अंदर बैठ जाएगा और आपकी स्किन ड्राई नहीं होगी। एंड गाइस आप नारियल का तेल का इस्तेमाल करने के बाद भी लिप बाम का यूज़ कर सकते हैं। आप लिप बाम से अपने होठों को अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लीजिए। इसके बाद आप उन्हें पानी से धोने के बाद आप कोई भी लिप ग्लॉस लगा सकते हैं। गाइस मार्केट के बहुत सारे लिप प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करने से हमारे जो लिप्स हैं वो ब्लैक हो जाते हैं, बहुत ड्राई हो जाते हैं, हमारे लिप्स बहुत ज़्यादा काले पड़ जाते हैं। लेकिन अगर आप नारियल के तेल का इस्तेमाल करोगे, आप coconut oil का यूज़ करोगे तो आपके जो होठ हैं वो पिंक भी रहेंगे, मॉइस्चराइज भी रहेंगे और बहुत सुंदर भी दिखेंगे, ना ड्राई होंगे और ना ही इसमें कोई ब्लैक स्पॉट रहेगा। इसलिए आप coconut oil का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पे गाइस हम आपको coconut oil के इंग्रेडिएंट्स के बारे में बताएंगे, तत्वों के बारे में बताएंगे। तो इसमें नेचुरल एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल तत्व होते हैं जो आपके पैरों के इन्फेक्शन और फंगस को दूर करने में मदद करता है। अगर आप नारियल का तेल रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके पैरों को कोमल मतलब कि स्मूथ और फंगल इन्फेक्शन से दूर रखेगा। अगर आपके स्किन पर डार्क स्पॉट हो गए हैं, आपकी स्किन पर बहुत सारे फंगस हो गए हैं, फंगल इन्फेक्शंस हो गए हैं, कोई भी इन्फेक्शन हो अगर आपको अपनी स्किन पर, तो आप नारियल का तेल का इस्तेमाल कर सकती है। इससे आपके स्किन पे dark spots, anti fungal, anti bacteria, अगर आपको कोई भी परेशानी हो तो आप coconut oil का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम coconut oil के बारे में आगे बात करते हैं। coconut oil से आप स्पा का आनंद भी घर पर ही ले सकती हैं। आपको पार्लर में जाने की कोई आवश्यकता ही नहीं होगी और अपनी स्किन को मुलायम भी बना सकती हैं। इसके लिए आपको दो या तीन चम्मच ओट्स लेना है। अब ओट्स ले लेने ले लेने के बाद उसमें आपको coconut oil मिला लेना है। इसका आपको एक बैटर तैयार करना है, एक पेस्ट तैयार करना है। इस पेस्ट को आपको 30 सेकेंड के लिए माइक्रोवेव में गर्म कर लें। इसके बाद अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो आप ओवन ओवन पे भी इसे गर्म कर सकती हैं। आपको इसे बंद डब्बे में ही गर्म करना है। उसके बाद गाइस, इसके बाद आपको मसलिन बैग में इस पेस्ट को रख देना है और अपनी पूरी शरीर में इससे मसाज करनी है। पूरी बॉडी पर आपको इससे मसाज करना है, स्क्रब करना है। इस पेस्ट, यह पेस्ट आपके पूरे शरीर का पीएच लेवल को सामान्य रखने में मदद करता है। अब अगर हम coconut oil के बारे में कुछ आगे भी जानें तो coconut oil से रोज़ाना गरारे करने से अपने मुंह से भी कई फ़ायदे हो सकते हैं। यह आपके दांतों को भी सफ़ेद बनाए रखेगा। अगर आपको अपने माउथ में ब्लीडिंग गम की, ड्राई लिप्स की ऐसी कोई भी परेशानी हो तो coconut oil से गरारे करने से ये सारी परेशानियां दूर हो सकती हैं। इसके लिए आपको रोज़ सुबह एक से दो चम्मच नारियल के तेल एक गिलास में पानी में मिलाकर के गरारे करने हैं। करीब 15 से 20 मिनट तक आप गरारे करने के बाद गर्म पानी से अपने मुंह को धो सकते हैं। उसके बाद आप टूथपेस्ट से भी दांत साफ कर सकते हैं। गाइस, coconut oil का इस्तेमाल हम पेडिक्योर करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप स्क्रब बनाने के लिए एक ज़रा सा आधा डिब्बा नारियल तेल भर लें। आप कोई भी बॉक्स में स्क्रब करने स्क्रब बनाने के लिए coconut oil इसमें भर लीजिए।
उसमें आपको दो चम्मच शहद और एक चम्मच चीनी डालकर उसे आपको एक, उसका आपको एक पेस्ट तैयार कर लेना है। जब तक चीनी अच्छे से घुल ना जाए तब तक आपको उसे मिलाते रहना है। पेडिक्योर करने के लिए एक चम्मच स्क्रब को अपने पैरों पर अच्छे से मलें ताकि आपके स्किन की मृत कोशिकाएँ मतलब कि डार्क स्पॉट्स निकल जाएं। उसके बाद आपको एक सॉफ्ट और सिल्की स्किन देगा और आपकी फटी एड़ियाँ भी ठीक करने में मदद करेगा। तो गाइस, अगर आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा डेड हो, डेड स्किन सेल्स आपकी स्किन पर हो, तो आप नारियल के तेल से तेल में शहद मिला करके स्क्रब कर सकते हैं, वह आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। coconut oil को आप प्री शैम्पू कंडीशनर के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकती हैं। थोड़ा सा नारियल का तेल लेना है, अपने हाथों में ले लें आप, अपने ड्राई हेयर पर अच्छे से लगा लीजिए। आप अपने, अगर आपके ड्राई हेयर हैं तो आप उस coconut oil का इस्तेमाल कर सकते हैं। गाइस, coconut oil को आप आधे घंटे के लिए, तीस मिनट के लिए अपने बालों पर लगा हुआ छोड़ दें। इसके बाद आप जो भी शैम्पू और कंडीशनर का इस्तेमाल करते हैं अपने बाल, बालों को धोने के लिए, आप वह अप्लाई करके अपने बालों को धो सकते हैं और हमेशा की तरह आपके बाल सॉफ्ट और मुलायम हो जाएंगे। लेकिन आपको नारियल का तेल इस्तेमाल करना है। आप कभी भी बाल धो रहे हो तो आपको सबसे पहले आधे घंटे के लिए, या फिर आपके ज़्यादा ड्राई हैं तो आप एक घंटे के लिए अपने बालों में coconut oil को लगा रहने दीजिए। इसके बाद आप शैम्पू प्लस कंडीशनर का इस्तेमाल करके बाल को धो सकते हैं। गाइज, अगर आपके ड्राई हेयर हैं तो बाल धोने के बाद आपके हेयर्स बहुत उल-, उलझ जाते हैं, तो अपने उलझे बालों को कंघी करने के बाद, कॉम्ब लगाने के बाद एक चम्मच नारियल का तेल ले लें, उसमें अपने बालों को लगाएं। एक चम्मच तेल अपने बालों में अप्लाई करें। अगर आपके बाल ज़्यादा बड़े हैं तो आप अपने हिसाब से coconut oil का इस्तेमाल कर सकते हैं। गाइस, अगर आपके ड्राई हेयर्स हैं तो ऐसा करने से आपके बाल, बाल रूखे नहीं होंगे, मुलायम हो जाएंगे और बहुत ही शाइनी हेयर्स हो जाएंगे। साथ ही आपके बालों में से खुशबू भी आएगी क्योंकि coconut oil की फ्रेगरेंस बहुत ही अच्छी है। साथ ही आपके बाल में खुशबू तो आएगी। जब आपके बाल पूरी तरह से उलझ, उलझे हुए हों तो अपनी उंगली पर थोड़ा सा तेल लीजिए, अपने फिंगर पर आप, आप थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए और अपने बालों में आप म-, मसाज कीजिए। इससे भी आपके बालों में बहुत फ़ायदा मिलेगा। अगर आप बीच पर जा रहे हो तो अपने बालों में नारियल का तेल लगाना बिल्कुल भी ना भूलें। तेल आपके बालों का रूखापन दूर करेगा, धूप और खारे पानी से भी बचाएगा, क्योंकि बीच का पानी हमेशा खारा ही होता है। इसलिए अगर आप कभी भी बीच पर जा रहे हैं तो अपने बालों में coconut oil का भी इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि अगर आपके ड्राई बाल हैं तो आप coconut oil का इस्तेमाल करना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अब मैं आपको coconut oil के कुछ इंग्रेडिएंट्स के बारे में बताती हूँ। इसमें फैटी एसिड की मात्रा बहुत ज़्यादा पाई जाती है, इसलिए इसकी मालिश करने से ये आपके बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है। यदि आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हैं तो आप हफ्ते में दो से तीन बार coconut oil का इस्तेमाल करें। रात को सोने से पहले अपने बालों के स्कैल्प पर इसे अप्लाई करना ना भूलें। बालों को अच्छी तरह से कंघी करें, एक चुट एक चोटी बनाएं अगर आपके बाल लंबे हैं तो, और अगली सुबह रोज़ाना जिस जिस तरह से आप शैम्पू प्लस कंडीशनर करते हैं उसे आप अप्लाई कर सकते हैं। इससे आपकी जो बालों की ड्राइनेस है वो दूर होगी और आपके बाल सॉफ्ट, शाइनी एंड चमकदार बने रहेंगे। तो गाइस, ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा और आपको बहुत ही इन्फॉर्मेशनल वीडियो लगी होगी ये। अगर आपको थोड़ी सी भी वीडियो ये अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। एंड अगर आपने अगर आपके ड्राई स्किन है, आपके हेयर के लिए भी ये ज़्यादा यूज़फुल हुआ है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट कर कर बताइए कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है। एंड अगर आप मेरे चैनल पर न्यू व्यूअर है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। एंड गाइस, मेरी अगली वीडियो आने वाली है coconut oil के फ़ायदों के बारे में। मैं आपको यहाँ पर coconut oil के फ़ायदे, बेनिफिट्स एवं साइड इफ़ेक्ट्स बताऊंगी। तो अगर आपको वो वीडियो देखना है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं जब भी वो वाला वीडियो डालूंगी आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे मिल, पहले मिल सके और आप वो वाली वीडियो सबसे पहले देख सकें। एंड गाइस, अब तक के लिए इतना ही। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Good bye and take care.